सीधे मैं रूख कर लेती हूं, हमारे साथ कई सेयोगी बने हुएं, लेकिन इस वक्त मेरे साथ हमारे फॉरेंसिक एक्सपोर्ट इंद्रजीत रहे हमारे साथ हैं, साथ ही हमारे साथ आप देख रहे हैं अब इशेक उपाध्याई भी और वरुन जैन भी जुड़े हुएं, ल लेकि शराब पीने की पुस्टी नहीं है, लेकिन इस पॉस्टम रिपोर्ट में लिखा है कि बॉड़ी का एक हिस्सा विसरा के तौर पर प्रिजर्ब किया गया है, उसकी केमिकल अनालीसिस होगी, और शराब पिया या नहीं पिया, या तो बलड से या फिर विसरा की रिप इस वक्त मौझूद है, वो कहती है, exposed from the back of the chest, the grinding effect on the ribs, sharpening of the bones, यानि कि जो लंग्स होते हैं, उसको एक केज, जो हमारे शरीर के चारो तरफ है केज या हड़ियों का, इसके अंदर वो लंग्स होते हैं, वो पीछे के साइड से पूरी तरह से exposed था, यानि कि घेश चुका था और उसकी opening हो चुकी थी, उस opening से लंग्स बाहर जा चुके थे, दूसरी बात ये उसका size बताती है, pelvic bone को बताया जाता है कि intact है, जैनेटिला यानि कि private parts की injury के बारे में report बताती है कि वहाँ पे किसी तरह की injury उनको नहीं मिली है, blood के हिस्से को preserve किया गया है, ये जाचने के ल chemical उसने लिया, medical or forensic term में alcohol को एक chemical की संग्या दी जाती है, और इसका पता तभी चल सकता है, जब विस्सरा को examine किया जाए, और उस पे chemical test को run किये जाए, दूसरे इनके कपड़ों के बारे में कि जब ये शरीर अस्पताल में आया, तो कितना हिस्सा कपड़ों का था, एक blue jeans के बारे में बताया गया इस report में कि उसको preserve किया गया है, उसको भी analysis के लिए बेजा गया है, कि कपड़ों पर किसी तरह के traces हैं कि नहीं है, अभी जो उनके परिजन बता रहे थे, शराब की पुष्टी होना या ना होना, ये तब तै होगा जब विस्सरा का chemical analysis हो जाएगा, और blood का analysis complete हो जाएगा, फिलहार ये जो report अभी पुलिस की तरफ से जारी की गई है, अस्पतार की तरफ से जारी की गई है, उसमें कहीं भी chemical analysis की बात नहीं लिखी गई है, और कहा गया है कि chemical analysis के लिए विस्सरा को preserve किया गया है, यानि आप ये कह रहे हैं कि अभी थोड़ा इंत कारे लेते हुए टक-टकी मार के debate show को pause, repeat कर करके देख रहे हैं जोगिंदर जी, इनकी तरह आप भी देखें अपने favorite debates को repeat कर, और download कीजिए ABP live app अपने smart tv पर ABP News आपको रखे आगे